अदिश्टाता मोदई मैं आपको आवार व्यक्त करता हूँ इसमें मेरा स्रद्धा निवेदन करने के लिए स्री राम जनुमी की भूमी में जो मंदिर पतिष्ठा हुआ इसकी विश्व में चर्चा करने का मोका मुझे देने के लिए मैं आपको कृत ग्यंदा प्रकट करता हूँ मर्यादा पुर्शुत्म भगवान स्री राम चंद्र को आज कुछ लोग राजिन्दी की कड़कड़े में बंदी करने का दुस्त प्रयास करते हैं पर अंतुए संभब नहीं होगा इस देश में नसनस में राम भी राजमान करते हैं जब बच्चा पैदा होता है उनके काम में राम नाम दिया जाता है और जब ठक जाते हैं राम राम कहते हैं अविनन्दन करने से जैस राम करते हैं और मरने के समय राम नाम सत्य है कहकर हम जाते हैं वही राम दसरत का बेटा वही राम घटगट में लेटा वही राम जगत पसेरा वही राम सवशेन नियारा यह राम एक मर्यादा का परतिक है हमारे देश में नगी पूरी वेशों में भगबान स्री राम सर्बुच चरित्र बत्ता का आदर्स आदर्स पुत्र आदर्स भ्राता आदर्स प्रजानुरंजग राजा कुशली समाज संगठक और आदर्स तत्वित्ता के रुप में स्री राम एक अद्भूत आदर्स प्रतिष्ठा किया जो अतुलनिय है अनुपाम है असाधारण है मरियादा पुर्षत्म भगवान स्री राम चंदर को सामपर दैक्त के कडगड़ में बंदी करने वाले इस देश में कुछ कम नहीं है कुछ लोग तो बोले हैं कि भगवान स्री राम चंदर के जन्मस्थान पर एक सोचाले बना दिया जाए क्या देश भक्ति क्यों क्यों कि विदेशी आक्रांता बावर को इस देश का अनन्य राष्ट पुरुष राम के साथ बरावर करने वाले इतिहास का विंजियन्स को सामना करना पड़ेगा अतिश्ठाता महुदय भगवान स्री राम का अनुपम दीव्य चरित्र उनका जीवन त्याग सेवा सत्य निष्ठा चरित्र वत्ता प्रदुख कातरता और प्रजान उरंजन का सर्वस्रिष्ट आदर से वो सामाजिक समरस्ता और राष्टि एकात्मता का प्रतीग भी है आचन्डाल व्रामन सर्वत्र उनका प्रेम का वारित प्रवा है आचन्डाला प्रतिहतरत योह यस्य प्रेम प्रवाह और भगवान स्री राम चंद्र को छोड़ करके कोई छदमंधर में ने प्रेक्ष्ट तक आश्रे ले करके इस राष्ट का पुनरुद्दर नहीं हो सकत राख्यत संस्कृति ऐसा कई प्रकार का व्युहाज है लेकिन स्री राम ने इसको जोड़ दिया स्री राम का आविर्भाव क्यों हुआ रावन को मारने वाले रावन को परास्त करने वाले ऐसा कई भी भूतिया उस समय में था बाली जो इनको कोक में छे मेनाय तक जाक करके चला था रावन उनके सामने कुछ नहीं है उनका बेटा अंगद उनको फुटबोल जिसा खिलता था वो भी कुछ नहीं है और कारतबीरिय करके एक महावीर थे जिनको सहसरार जुन करते हैं और रावन को उठ्वस करते हैं बरावन उनके सामने रावन का पराकरम कुछ नही है और भगवान परसुराम जिन्होंने 21 बार इस वित्री को सुन्य कर दिया वो कार्थविर्य को भी मार दिया उनके सामने भी रावन का प्राकर्म कुछ नहीं है फिर भगवान राम का क्या हो सकता था समाज में जिस जड़ता के कारण जिस खामोशी के कारण जिस स्वार्थपरता के कारण जिस भीरुता के कारण रावन का पैदा होता है यसको दूर करने के लिए समाज संगठित करने के लिए बगवान राम का अविर्वाब हुआ था बगवान राम abge्यानी ये ate नहीं करके नहीं गये थे सासरार जुन थे पर्शुराम थे परन्तु रावन का अत्याचार से समाज को रक्षिया नहीं किया जा सकता है क्योंकि उनका टेरिस्ट आउटफिट्स के द्वारा वो समाज में अत्याचार फैलाता था जेशा लाडे निकला अलकाइदा का जैसा आएस निकला उनका सेक्डो टेरिस्ट आउटफिट से बोड़ो हिजबुल मुझाहिदिन जे केलेप इस सबहें ऐसा रावन का कई टेरिस्ट आउटफिट का सरदार कौन थे ताड़का सुर्पनका मारिचा सुवाव हज्जारों र पेरिला युद्ध करके आतंग बाद मचाते थे रिश्यों का यग्यकुंड का विध्वस्त करते थे सामान जनता को अत्याचारित करते थे सनातन मुल्योबोद का खतम करने के लिए रहते हैं कुछ लोग भयंकर भ्रह्म पईदा करते हैं इसमें हिंदू-मुसलिम का कोई पी विवाद नहीं है इसमें उत्तरभारत दक्ष्टण भारत का कोई विवद नहीं यह क्यों मचाते हैं उनका धर्मपीता अंग्रें जो इस देश को शाषन करने के लिए जो व्रम पहलाते रही उसको चलाते यह क्या है उत्त्र भारत में तुम आ रहे हो दक्षिन भारत में उद्राविड रामने का रही हो संदन था विस्रवारशी का नंदन था सर्वस्रश्ट ब्राह्मन था वेदग्य भगवान सिर्वामन उनको पुरुहित पद्वें बरण किया था यह गलत है यह अनईतिहास के यह सत्य पर आधरित नहीं है परंतु यह क्यों करते हैं हमारा राष्ट जिबन को तोड़ने के लिए भगवान सिरी राम ने उत्तर दक्षन पूरवपस्चिम सब को जोड़ दिया देखिए कितना पराक्रमी लोग रावन को शास्ति नहीं दे सकते थे नियंत्रित नहीं कर किते थे परुत हमारा देश का एक मनेश्वी तपस्वी जो अपना साधना के गवास से निकल करके भाला माला छोड़ करके भाला पकड़ लिया और इस देश का तारून्य का नन्य प्रतिनीदी दो कि सोर के हाथ में रामलक्ष्वन के हाथ में धनुर्बान पकड़ा दिया तब रावन का सम्राज्य में हुरुत कंप हो गया निशिचर अहीनक करो मही भूजा उठाए प्रण किन्न जब इन्होंने ये प्रण कर लिया तब रावन कांपने लगा लंका कांपने लगा सारा आशुरिक सक्ति कांपने लगे ये कौन है ये असाधरन विभूतिये वालक को चतावनी दे दिया अब तुम्हारा जमाना खतम होने वाला है मन्य नरेंद्र मोधी जब आ गए कुर्शी पर तब क्या हुआ हम नहीं खाएंगे नहीं खाने देंगे इसको जान करके कुछ लोग चकीत हो गए उनका जीवन त्रही त्रही हुआ वह तो कहते थे हम भी खा आएंगे जनता को लूटेंगे यह आचम्बित हो गए यह क्या वात है यह नया कल्चर आगिया राजनिती में अधिस्थाता मोध भारत के कात्मता का आधर सत्थे भगवान स्री राम उन्हें समाजिक न्याय का प्रतिश्थाता थे उन्हें क्या क्या जब जंगल में गए वनवास में क्यों गए पित्रु सत्य पालन करने के लिए पित्रु सत्य किसलिए उनका विमाता कई के ने दसरत को वाद्य किया था और विमाता को कितना सम्मान विया बहुले माँ आप तो मेरा परम कल्यान कारणी मेरा चोटा भाई भरत राजा बनेगा मैं जंगल में सिष्ट भरत जाकर के सम्झाया परंदु राम को विचलित नहीं कर सके बश्चित ने बोला मैं गुरू मेरा आदेश तुमको पालन करना है जंगल तुमको वापीश जाना है भगवन राम ने बुले आपका आदेश मवश्य पालन करूंगा अगर आप सत्य बचन बोलेंगे क कि सास्त्र वेद सुनती शारा अध्यात्म के आधार पर आप जो उपतेश देते हैं ये ग्रहनिया है ये सत्य का आधार पर है आप अगर बूलेंगे तो मैं मानूंगा गुरू बसिष्ट भी परास्तों कर क्या ले प्रग्यां का अधिष्ठान परदिश्टित इस महापु है समाज का उपेकशिदवर गहें उनको स्रीराम ने सम्मान दिया सबर आलिंगन किया उनको समाजिक प्रथिष्ठा दिला दिया कि पतीट आहल्य का सेवा अगरहन किया किल इंड़ा और सभरी त uw चुलांचीत थी सभरी कए उच्चिष्च स्विकार करके से नहीं आचरण में प्रदर्शित किया अयोध्याका राजा राम जो पित्रु सुत्य पालन करने के लिए सण सिंगास उनको छोड़ करके चले गए और भरत जिन्होंने उनको आपिस करने के लिए गई वो भी सिंगासन स्विकार नहीं किया यही राम राजय के महिमा वो कठोव के साथ बैठेते बिवीशन आया रावन को सत्य का उपदेश दिया और नहीं माना आ गया अगया बख़वान सिरी रामन क्या क्या बैठो लंकेस बोल दिया सुगरिण ने बहला भाई क्या कर दिया आपने लंकेस बोल दिया आप जिसा अक्षमा सिले अबर रावन सीता मातं को समर्पित करके ख्षमाय आचना करेगा तो आप क्या करेंगे राम ने अचानक बोल दिया कुछ प्रब्लेम नहीं है समस्या कुछ नहीं है मैं रावन को अयोध्या दे दूंगा और लंका में विवीश्वन को राज्या वेशे कराऊंगा रगुकुल रीत सदा चलिया प्रा सक्किऽ किंद्या पर विजेए क्या आप रह सामराजम नहीं मिलाया उधर सुगरी को से किया घबन स्रीराम ने कभी तल्वार का वhelm पेश्वास नह梁 कर देते तल्वार जरुत होता है इसको भी नहीं चोड़ दे पराकरम प्रकट करने जरुरत होता है तो इसको मान değil अधिश्टाता मोद है पगवान स्री राम लंका पर विजय प्राप किया और उस दिन बुला सुग्रिव को बिविश्वन को एक बार जदी कोई बोल देता है कि मैं तुम्हारा हूँ उनको तिनी लोक में अभय प्रदान करना यह हमरा धर्म है सरनागत बत्सलता स्री राम के साथ पास में हमको सिखना चाहिए दिश्वप्रिम क्या है जब रावन को बद्ध किया रावन का कुलुनारी का अपमान नहीं किया सबको सम्मान प्रगवियोस्थापित किया और बद करने के पश्चाथ विविशन और लख्वन ने बुले है प्रभू आप इस वरनिम लंका में सासन करें हम आपका सेवा करेंगे Welcome to K-Mall a premium project by Kaleem Group K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic garment and lifestyle hub Khidirpur K-Mall which is designed as a world-class mall is the outcome of endless effort of our experts combined with modern superb techniques and new-age design book now